कई साल पहले एक दुर्घटना में मिठू तोते की एक आंख फूट गई थी। अब वो एक ही आंख से देख सकता था, इसलिए मिठू तोते को भोजन लाने में बहुत दिक्कत होती थी। कभी वो किसी पेड़ से टकरा जाता तो कभी उसे दुश्मन का खतरा होता। एक दिन एक चिड़िया मिठू के पास आती है। तोते तोते, मैंने एक अंडा दिया है, आप मेरे साथ मेरे घोंसले में आकर मेरे अंडे का ध्यान रखें और मैं अपने लिए और आपके लिए दाना ले आती हूँ।
चिड़िया चिड़िया, मैं तुम्हारे अंडे का ध्यान बहुत अच्छे से रखूंगा, मगर तुम मेरे लिए मीठा फल लेकर आना।
ठीक है, आप मेरे साथ आ जाइए। फिर तोता चिड़िया के साथ चला जाता है। आप यहाँ बैठ जाइए और मैं भोजन ले आती हूँ। चिड़िया दाना लेने चली जाती है और मिठू तोता चिड़िया के घोंसले में बैठ जाता है। मिठू के लिए मीठा फल तो मिल गया, अब मैं अपने लिए दाना भी ढूंढ लेती हूँ। शाम के बाद चिड़िया मिठू के लिए फल ले आती है और अपना दाना भी।
चिड़िया, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद, मैं कल से भूखा था, आज मैं पेट भर भोजन खाऊंगा।
इसमें धन्यवाद की कोई बात नहीं तोते, आपने मेरी मदद की और मैं आपके लिए भोजन ले आई। आप हर रोज यहाँ आ जाया करना और मेरे घोंसले में बैठकर मेरे अंडे का ध्यान रख लिया करना। मैं अपना और आपका भोजन निश्चिंत होकर ले आया करूँगी। चिड़िया दाना लेने चली जाती। ऐसे दोनों का काम बहुत आसान हो गया था। एक दिन एक कौवा उड़ता हुआ चिड़िया के घोंसले की तरफ आता है। तोते को चिड़िया के घोंसले में बैठा हुआ देखकर कालू कौवा वहाँ आ जाता है।
तोते, तुम यहाँ क्या कर रहे हो?
मेरी एक आंख नहीं है, इसलिए मुझे भोजन लाने में बहुत दिक्कत होती है। मैं यहाँ चिड़िया के अंडे का ध्यान रख रहा हूँ और चिड़िया मेरे लिए भोजन ले आएगी।
<laughs> इसका मतलब तुम चिड़िया के नौकर हुए।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। चिड़िया मेरी दोस्त है, वो मेरा काम करती है और मैं उसका।
चिड़िया खाए तरह तरह के मीठे फल, फलों की खिचड़ी, स्वादिष्ट पौधों के बीज और तुम्हारे लिए लाए सूखा दाना। तुम मेरे साथ चलो मेरे घर में, मैं तुम्हें अपने घर में मालिक बनाकर रखूंगा, नौकर नहीं।
ये सुनकर तोते के दिल में भी लालच आ जाता है।
कौवे, तुम आज जाओ और मुझे सोचने का मौका दो।
कौवा चला जाता है।
कौवे की बात तो ठीक है, आखिर कब तक मैं यहाँ चिड़िया का नौकर बनकर भोजन खाऊंगा? आज मैं चिड़िया से बात करता हूँ।
थोड़ी देर बाद चिड़िया भी आ जाती है।
आज फिर सूखा दाना। पहले दिन तुम मेरे लिए फल लाई थी और अब हर रोज सूखा दाना। मैं नहीं खाऊंगा ये दाना।
तोते भैया, जंगल में सूखे का मौसम चल रहा है, इसलिए भोजन की बहुत कमी है।
बहुत हो गया, अब मेरा और तुम्हारा साथ और नहीं चलेगा।
कल से मैं नहीं आऊँगा, तुम जानो और तुम्हारा अंडा।
तोता चला जाता है और फिर दूसरे दिन तोता चिड़िया के पास नहीं आता।
कालू के बच्चे, अगर आज तुम कोई काम वाली ना लेकर आए तो मैं तुम्हारा सर फोड़ दूंगी। काम वाली ना भी मिली तो आज मैं एक काम वाला जरूर ले आऊंगा। एक तोता है जो तुम्हारे बर्तन भी धोएगा और झाड़ू भी लगाएगा।
कौवा घर से निकलता है और एक आंख वाले तोते के पास चला जाता है।
तोते, क्या सोचा है?
मैंने फैसला कर लिया है, मैं तुम्हारे घर में जाकर मालिक बनकर रहूंगा। अब मुझसे और चिड़िया की नौकरी नहीं होगी।
ऐसे धोखा देकर कालू कौवा तोते को अपने साथ अपने घर ले जाता है और घर जाकर तोते के पंख काट देता है।
<laughs> तुमने तुमने मेरे पंख क्यों काट दिए?
एक आंख वाले तोते, ताकि तुम उड़कर कहीं जा ना सको और मेरे घर के काम करो।
चलो अब जल्दी से मेरे बर्तन अच्छे से धो दो और फिर बाद में झाड़ू पोछा भी लगाना है। नौकर तोते। तोता बहुत पछता रहा था क्योंकि उसने कौवे के पीछे लगकर एक अच्छे दोस्त को खो दिया था और अब हमेशा हमेशा के लिए कौवे का नौकर बन गया था। चिड़िया का एक खेत था। चिड़िया सोच रही थी कि वो अपने खेत में कौन सी फसल उगाए। तभी वहाँ गोरी कौवी और कालू कौवा आ जाते हैं।
चिड़िया चिड़िया, क्यों ना इस बार तुम्हारे खेत में हम मिलकर गाजर की खेती करें।
गाजर की खेती? गाजर क्या चीज़ होती है?
गाजर बहुत स्वादिष्ट और लाल लाल होती है, तुम खाओगी तो गाजर की दीवानी हो जाओगी।
चिड़िया मान जाती है। ठीक है, आप गाजर के बीज ले आओ और हम मिलकर गाजर की खेती कर लेते हैं। गोरी और कालू घर जाते हैं।
गोरी गोरी, अब देखना हम कैसे चिड़िया को उल्लू बनाएंगे। काम करेगी चिड़िया और सारी गाजरें खाएंगे हम।
अब जल्दी चलो, चिड़िया इंतजार कर रही होगी। कौवा और कौवी गाजर का बीज लेकर चिड़िया के पास चले जाते हैं।
चिड़िया, ये लो गाजर का बीज, तुम ये बीज जमीन में दबा दो, तब तक मैं और गोरी नदी से पानी लेकर आते हैं।
मैं अभी ये बीज लगा देती हूँ, आप जल्दी आ जाना। चिड़िया गाजर के बीज लगाने लगती है और कौवे वहाँ से चले जाते हैं। नदी पर जाकर गोरी कौवी अपना घड़ा जोर से जमीन पर फेंकती है। दोनों कौवे एक दूसरे की तरफ देखकर हंसते हैं और एक पेड़ की ठंडी छांव में सो जाते हैं। मैंने तो सारे बीज भी लगा दिए, मगर अभी तक कौवे क्यों नहीं आए? मैं अभी जाकर नदी पर देखती हूँ। चिड़िया नदी पर जाती है तो कौवे सोए हुए थे। गोरी और कालू उठो, शाम होने वाली है, तुम तो नदी से पानी लेने आए थे। गोरी कौवी उठते ही रोने का नाटक करती है।
<laughs> चिड़िया चिड़िया, मेरा घड़ा गिरकर टूट गया, मैं कैसे पानी लेकर आती?
वो वो देखो, हमारा घड़ा टूट गया।
ओहो, ये तो बहुत बुरा हुआ। कोई बात नहीं, आप घर जाओ और मैं अपने घर से नया घड़ा लाकर बीजों को पानी दे देती हूँ। कौवे यही तो चाहते थे। कौवे घर चले जाते हैं और चिड़िया अपने घर से घड़ा लाती है और नदी से पानी भरती है और बीजों को पानी देती है। काम तो हो गया, अब मैं घर जाकर थोड़ा आराम करती हूँ। चिड़िया अपने घर चली जाती है। अब ऐसे ही चलने लगा। कौवे हर रोज घर से काम करवाने आते और गाजर के खेत में आकर कोई ना कोई बहाना बना लेते।
चिड़िया, आज मेरे पेट में बहुत दर्द है।
और मेरे सर में।
मैं काम करती हूँ, आप थोड़ा आराम कर लें। दूसरे दिन एक नया बहाना तैयार था।
चिड़िया, आज मैं अपनी माँ के पास जा रही हूँ।
और और मैं अपने मामा जी के पास, मामा जी का एक्सीडेंट हो गया है।
आप जाइए, मैं काम कर लूँगी। ऐसे ही दिन गुजरते गए और फिर चिड़िया और कौवों की गाजर की फसल तैयार हो जाती है। एक दिन जब चिड़िया घर पर थी तो कौवा और कौवी खेत में जाते हैं।
कालू जी, एक गाजर निकाल कर तो देखो कितनी बड़ी हो गई है।
कौवा जमीन से एक गाजर उखाड़ता है।
ये तो तैयार है गोरी, गाजर तो बिल्कुल तैयार है।
चल कालू, अब जी भरकर गाजरें खाते हैं।
कौवा और कौवी जी भरकर गाजरें खाते हैं और अपने घर चले जाते हैं। दूसरे दिन चिड़िया कौवों से कहती है, गोरी और कालू, मुझे गाजर की ज़्यादा जानकारी नहीं है कि गाजर की फसल कब तैयार होगी।
चिड़िया, अभी तो पूरा महीना लगेगा गाजर को तैयार होने में।
और तब तक हम सारी ही गाजरें खा लेंगे।
कौवे भैया, क्या कहा?
क, क, कुछ नहीं, मैंने कहा तब तक हम इंतजार कर लेंगे।
शाम हो जाती है। चिड़िया और कौवे अपने अपने घरों को चले जाते हैं।
कालू जी, चल, चिड़िया सो गई होगी, चलो जाकर गाजरें खाते हैं।
आज तो मैं इतनी गाजरें खाऊंगा, पेट भरकर पेट के ऊपर भी बांध लूंगा। <laughs>
कौवा और कौवी घर से निकलते हैं और जाकर खेत से गाजरें खाने लगते हैं। कोई चोर मेरी गाजर की फसल ना चुरा ले, एक बार मैं खेत में देख कर आती हूँ। ऐसा सोचकर चिड़िया अपना डंडा उठाती है और अपने खेत की तरफ जाती है। चिड़िया दूर से ही कौवों को देख लेती है। वो थोड़ा पास जाकर छुपकर बैठ जाती है। ये कौवे, दुष्ट कौवे तो गाजरें चोरी कर रहे हैं और मुझे कहा कि गाजर की फसल अभी तैयार नहीं हुई।
कालू, कालू खा लो, कल चिड़िया आकर रोएगी।
ऐसे ऐसे रोएगी चिड़िया।
पीछे से चिड़िया डंडा लेकर आती है और कौवे और कौवे की पीठ पर एक एक लगाकर कहती है, आज मैं नहीं बल्कि तुम रोओगे। चिड़िया कौवों की खूब पिटाई करती है और कौवे वहां से भाग जाते हैं।